कि सुबह को गमेड़ो यदि शाम को घर आ जा तो बिन गमेड़ो को नहीं किया करे। राजस्थान सरकार का कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह जी खुल करके सामने खड़ा था, को जोर में कह रहे थे साहब वो तो हम हमारे बच्चे बच्चियों को पढ़ा नहीं सकते। चार दिन बाद में वही शिक्षा मंत्री जी कह रहे हैं कि ये वो महिलाओं के सम्मान का प्रतीक है।
राजस्थान सरकार द्वारा पाठ्यक्रम में बदलाव को लेकर के अब शिक्षा मंत्री जी बैकफुट पर हैं। मेरे साथ है jitendra karanga, जो भारतीय जनता पार्टी के शेखावाटी में एक फायर ब्रांड नेता है। जितेंद्र जी, आपने सबसे पहले सीकर टाइम्स पे अपनी चीर परिचित शैली के अंदर ये मुद्दा उठाया था।
सबसे पहले तो मैं सीकर टाइम्स का खूब खूब आभार व्यक्त करता हूं। और दूसरी बात, एक मारवाड़ी में शेखावाटी में कहावत है कि सुबह को गमेड़ो यदि शाम को घर आ जा तो बिन गमेड़ो को नहीं किया करे। आज चार दिन बाद में यदि शिक्षा मंत्री जी को जौहर में त्याग और बलिदान नजर आने लगा है तो उनका भी खूब सारा आभार। और ख़ास करके इस मुद्दे पर जिन प्रमुख दलों ने और ख़ास दलों के अलावा सभी सामाजिक प्रमुख संगठनों ने और दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके पहली बार किसी राजस्थान सरकार के मंत्री, चाहे प्रताप सिंह जी हों, चाहे हमारे कांग्रेस के नेता गोपाल सिंह जी हों, चाहे दीपेंद्र सिंह जी हों, सभी प्रमुख नेताओं का खूब खूब धन्यवाद देना चाहूँगा कि वो अपनी दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके कम से कम बात को बात करने की हिम्मत की। नहीं, राजनीतिक पार्टियों में क्या है कि इतनी लुका छिपी का खेल है कि कोई सामने आकर के सच को सच कहने में शर्म आती है।
जितेंद्र जी, एक बात बताइए कि आपने जिस तरीके से आक्रामक ढंग से इस मुद्दे को उठाया और आपने आंदोलन की चेतावनी दी, आपने सीकर के अंदर जुलूस निकाल करके कलेक्टर को भी वो ज्ञापन दिया, तो आपने भी इस मौके का पूरा फ़ायदा उठाया, मतलब राजनीतिक करने के लिए पूरा फ़ायदा उठाने की आप कोशिश में थे और एक आंदोलन खड़ा करने की कोशिश में थे, तो आपकी भी ये जो योजनाएं थी वो भी धरी की धरी रह गई शिक्षा मंत्री जी के बैकफुट बैकफुट पर आने के बाद।
देखिए, मैं, मैं कहता हूँ महापुरुषों के नाम पे राजनीति होनी नहीं चाहिए। राजनीति करने का काम माननीय शिक्षा मंत्री जी ने ऐसी एक चाल चली। शिक्षा मंत्री जी आज शिक्षा में कैसे गुणवत्ता बढ़े, शिक्षा में किस तरीके से कमी है, उसको अपन कैसे उजागर करें, सरकार के पास सीमित संसाधन है, वो उनको अपन कैसे सुनियोजित तरीके से व्यवस्थित करें, उन उस काम को तो कर नहीं पा रहे हैं। जब से ये शिक्षा मंत्री बने हैं तब से कभी अकबर महाराणा प्रताप के मामले में उनको महान बताने में महाराणा प्रताप को हिचकिचाहट महसूस हो रहा है, कभी जौहर का चित्र हटाने की कोशिश कर रहे हैं। उनका टारगेट विवादित मुद्दों को आगे लाने का है। तो माननीय शिक्षा मंत्री जी से मेरा निवेदन है कि कम से कम शिक्षा में किस रूप से गरीब के बच्चे संपूर्ण शिक्षा प्राप्त कर सकें, किस प्रकार से आम आदमी को शिक्षा का लाभ मिल सकते, वो काम करना चाहिए।
नहीं तो जितेंद्र जी, एक बात बताइए, आप शिक्षा मंत्री पे तो आरोप लगा रहे हैं कि वो राजनीति कर रहे थे, लेकिन आप लोगों को भी तो एक मुद्दा मिल गया था राजनीति करने का कांग्रेस को घेरने के लिए।
मैं कह रहा हूं कांग्रेस को नहीं घेर रहे थे, कांग्रेस तो हमारे साथ थी इस मामले में। कांग्रेस ने जो मैं कह रहा हूं राजस्थान सरकार का कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह जी खुल करके सामने खड़ा था। सबसे पहले ठीक है, सौभाग्य से आपने मेरे को पूछा आपके चैनल ने, लेकिन प्रताप सिंह जी का अब मेरे इंटरव्यू देने के चार घंटे बाद में बयान आ गया कि मैं कह रहा हूँ कि जौहर की जवाला है। मैं खुद उसके कार्यक्रम में गया हूँ। प्रताप सिंह जी अभी तीन महीने पहले जो चित्तौड़ में कार्यक्रम था वहाँ उपस्थित थे। इसलिए मैं इसमें कांग्रेस बीजेपी की राजनीति बात है ही नहीं। मैं तो ये मानता हूँ कि महापुरुषों के नाम पर राजनीति करनी ही नहीं चाहिए। और ख़ास करके शिक्षा मंत्री जी ने आज यदि चार दिन बाद में
नहीं तो इसमें आपको लगता है कि राजनीति नहीं करनी चाहिए, उसके बावजूद शिक्षा मंत्री जी ने इसके ऊपर पहले महाराणा प्रताप महान थे नहीं थे उसकी रिपोर्ट लाने की बात की, अब ये जौहर के चित्र हटाने की बात की, तो इसके अंदर आप उनकी क्या मानते हैं, इसके पीछे क्या कारण मानते हैं कि उनकी क्या मानसिकता समझते हैं?
इस मामले में ये कहना चाहूँगा कि शिक्षा मंत्री जी से ये डिपार्टमेंट संभल काम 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 ताबू में नहीं आ रहा है और जिस तरीके से वो जो काम करने चाहिए वो तो कर नहीं पा रहे हैं और ऐसे मुद्दों को हवा देने की कोशिश करते हैं जिससे लोगों का ध्यान आकर्षित दूसरी तरफ हो। इसलिए मैं माननीय शिक्षा मंत्री जी को निवेदन करना चाहूँगा कि शिक्षा में गुणवत्ता कैसे बढ़े, अपन राजस्थान की शिक्षा आम आदमी तक कैसे पहुँचे, वो काम करना चाहिए। इधर उधर भटकाव की बातें नहीं करके शिक्षा की गुणवत्ता कैसे है वो काम करना चाहिए।
तो आपका मतलब ये सीधा सीधा आरोप है कि शिक्षा मंत्री शिक्षा मंत्री जो है वो अपना विभाग संभाल नहीं पा रहे हैं, वो शिक्षा से जुड़े हुए काम नहीं कर पा रहे हैं और उसको छिपाने के लिए इस तरह के उन्होंने ये मुद्दे खड़े किए हैं।
सौ परसेंट सत्य बात है, क्योंकि नहीं तो कोई अर्थ ही नहीं है। मैं कह रहा हूँ आज से चार दिन पहले शिक्षा मंत्री जी को जोर में कह रहे थे साहब वो तो हम हमारे बच्चे बच्चियों को पढ़ा नहीं सकते। चार दिन बाद में वही शिक्षा मंत्री जी कह रहे हैं कि वो महिलाओं के सम्मान का प्रतीक है, उनको पढ़ाएंगे। तो आज चार दिन के अंतर में यदि कैसे महसूस होने लग गया, सीधा सीधा उनके राजनीति करने का एक प्रयास था, लेकिन सामने लोग खड़े हो गए तो बैकफुट पे आ गए। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि माननीय शिक्षा मंत्री जी को खास करके महापुरुषों के नाम पे राजनीति नहीं करनी चाहिए। महापुरुष मैं कह रहा हूँ चाहे सूरजमल जी हों, चाहे महाराणा प्रताप हों, चाहे सावरकर वीर
देखिए, राजनीति तो आप लोग भी कर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी वालों ने भी कभी राजनीति नहीं की, लेकिन ये तो आप लोगों का तो मुद्दा इसलिए पुश हो गया कि इसके अंदर कांग्रेस के मंत्री आ गए और बड़े नेता आ गए, बाकी राजनीति तो आप लोग भी करते।
कांग्रेस के नेता तभी आए कि उनको महसूस हो गया कि जनमानस इस मुद्दे के साथ है। नेता वहीं आते हैं जहां जन भावना साथ में खड़ी हो। इस मुद्दे पर हमारे साथ राजस्थान की जनता साथ में खड़ी हो गई। मेवाड़ में एक एक आदमी हर समाज का बंदा खड़ा हो गया। मैंने खुद इंटरव्यू सुना था गोपाल सिंह जी का, जिन्होंने चित्तौड़ से चुनाव लड़ा। उन्होंने कहा हजारों फोन आ रहे हैं मेरे पास कि मैं क्या जवाब दे पाऊँ। इसलिए नेता और कांग्रेस तभी हमारे साथ खड़ी हुई है कि जनमानस हमारे साथ खड़ा हो गया। इसलिए माननीय शिक्षा मंत्री जी को इस मामले की हमारी भावनाओं को समझने की आवश्यकता है और महापुरुषों पे राजनीति नहीं करनी चाहिए। मैं यही करना चाहूँगा।
अब आप क्या सोच रहे हैं कि जो जिस ढंग से विरोध हुआ तो आगे भी कोई मंत्री की किसी की इस तरह की हिम्मत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी?
मैं मानता हूं कि कम से कम यदि कोई इतिहास के साथ में छेड़खानी करने का प्रयास करेगा, वो चार बार सोचेगा। वो एक उदाहरण पेश होगा कि आ, एक बार पहले उन शिक्षा मंत्री जी ने इस तरीके से चैप्टर को चेंज करने की कोशिश की थी, उनके साथ ये हुआ। तो सबक और अन्य को भी मिलेगी। इसलिए मैं खास करके जो जितने मीडिया बंधुओं ने हमारा साथ समर्थन दिया, जिन राजनीतिक दलों ने हमारा साथ समर्थन दिया, जिन सामाजिक संगठनों ने हमारा साथ समर्थन दिया, सबका खूब खूब आभार। और कम से कम महापुरुषों के नाम से राजनीति करने से बचनी चाहिए। और सभी लोगों ने जिस तरीके से सामंजस्य बना करके काम करने का प्रयास किया, आमने सामने भिड़ंत करने की कोशिश नहीं की, इसलिए सभी सामाजिक दलों का, सभी राजनीतिक दलों का मैं खूब आभार व्यक्त करना चाहूँगा। मैं खास करके उस बात को उठने के बाद में जिस तरीके से कांग्रेस, बीजेपी, सारे दल, जनता दल, मैं जितने भी दल हैं, सब लोगों ने इस बात को कहा कि ये गलत हो रहा है।
तो ये थे jitendra karanga, जिन्होंने पाठ्यक्रम में बदलाव को लेकर सबसे पहले सीकर टाइम्स के ऊपर आवाज़ उठाई थी और अब इनको तसल्ली है कि इनकी आवाज़ को उठाने के बाद में कांग्रेस के भी मंत्री इसके साथ आए और एक तरह से ये जो मुद्दा है बिना राजनीति के सुलझ गया। बने रहिए हमारे साथ, अगले फिर हम किसी शख्सियत के साथ या किसी नए मुद्दे के ऊपर हाजिर होंगे। धन्यवाद।